बात करने के लिए लॉग इन करें www.astrotak.com तमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूँ आपके साथ चैलेंड रुपांडे आज हम आपको बताएंगे कि अगर आपके जीवन में मंगल से जुड़ी हुई कोई भी समस्या है तो वो भगवान शिव की पूजा से कैसे दूर हो सकती है बिलकुल क्योंकि आम तोर पर मंगल की समस्याओं के निवानर के लिए हम हनुमान जी की पूजा करते हैं विशेश इस्तितियों में कुमार कार्थिके की पूजा करते हैं लेकिन हम आपको बताएंगे कि अगर आप मंगल की समस्या से परेशान हैं तो भगवान शिव की कृपा प्राप्त करके उस समस्या को कैसे दूर कर सकते हैं मंगल के उपाय बताएं इसके पहले आपको एक छोटी सी बात बता दें कि मंगल सामान्य रूप से जिन्दगी पर कैसे असर डालता है मंगल का जो रोल है जो प्रभाव है वो जीवन पर कैसा होता है देखिए मंगल को ग्रहों में सेनापती माना जाता है यानि मंगल जो है वो सुरक्षा का कारण है सुरक्षा के लिए बहुत बड़ी भूमिका मंगल की जिन्दगी में होती है शक्ति, उर्जा, आत्मविश्वास और पराक्रम का स्वामी भी मंगल है मंगल कॉन्फिडेंस देता है, मंगल शक्ति देता है, मंगल एनर्जी लेवल को बनाए रखता है इसका मुख्य तत्व जो है वो अगनी तत्व है और इसका जो मुख्य रंग है वो लाल है ताबा इसकी धातु है और जो इसका अनाज है जमीन और जमीन से निकलने वाली तमाम चीजों पर ही मंगल का प्रभाव होता है मंगल को भूमी पुत्र भी कहते हैं क्योंकि जमीन से संबंदित चीजों पर मंगल का ही अधिकार दिखाई देता है मंगल के पास दो राशियां है मेश राशी और व्रिश्चिक राशी इन दोनों का स्वामी मंगल है मंगल की जो उच्छ राशी है वो मकर राशी है जिसमें मंगल सबसे जादा मजबूत होता है और मंगल की सबसे कमजोर राशी करक राशी है जिसमें मंगल सबसे जादा कमजोर होता है अब मान लिया कि मंगल आपकी कुंडली में गड़बड है खराब है तो मंगल आपके जीवन में किस-किस तरह की समस्याएं पैदा कर सकता है देखिए व्यक्ति का स्वभाव कुरूर और हिंसक हो जाता है अगर मंगल खराब है तो आप बड़े कुरूर होंगे बड़े हिंसक होंगे आप उपद्रव करेंगे आप वाइलेंस पैदा करेंगे मंगल अगर खराब हो तो आत्मविश्वास और साहस का स्थर भी कमजोर हो जाता है क्योंकि इसको लेकर भी दिक्कते होनी शुरू हो जाती है मंगल अगर खराब है तो संपत्ती और जमीन के मामले में मुश्किलों का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है और व्यक्ति को रक्त संबंदी समस्याएं भी हो जाती है हाला कि रक्त की बीमारियों के पीछे चंद्रमा होता है लेकिन मंगल की भूमिका काफी होती है और मंगल अगर खराब हो तो कर्ज और मुकदमे बाजी की समस्या लगी रहती है यानि एक कर्ज खतम हुआ दूसरा चड़ा एक मुकदमा खतम हुआ दूसरा शुरू हुआ ये सब संभावना बन जाती है और खराब मंगल की वज़ह से कभी कभी जेल के दर्शन भी हो जाते है अगर मंगल का नकारात्मक प्रभाव निगेटिव प्रभाव विवाह पर पड़ जाये या विवाह से हो जाए तो वैवाहिक जीवन खराब हो जाता है वैवाहिक जीवन में दिक्कते आनी शुरू हो जाती है अब अगर मंगल की वज़ा से स्वभाव की समस्या है या आपका स्वभाव बड़ा कुरूर है, बड़ा हिंसक है आप बात-बात में चीकते हैं, चिलाते हैं, उपद्रव मचाते हैं मंगल की वज़ से दिक्कत आ रही है तो क्या करेंगे रोज सवेरे लाल फूल डाल करके भगवान शिव को जल चड़ाईए ये लाल फूल गुडहल का भी हो सकता है और गुलाब का भी हो सकता है लाल आसन पर बैठ करके भगवान शिव के मंतर का जब करिये मंत्र होगा ओम नमो भगवते रूद्राय ओम नमो भगवते रूद्राय इस मंत्र का जब करिये और ये प्रियोग लगातार 15 दिन तक अगर आप करें तो निश्चित रूप से आपको लाब होगा आपके स्वभाव की जबान की वारी की समस्याएं दूर हो जाएंगे